नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि सभी साथियों को विदित है कि हम लोग यूपीपीसीएस के लिए dhyeya IAS के 19 टेस्ट पेपर सॉल्व कर चुके हैं। आज जो है हम लोग 20 नंबर के टेस्ट पेपर को सॉल्व करने जा रहे थे, लेकिन किसी कारणवश जो है यह कहा जा सकता है कि अभी हमारे पास जो है ये जो पेपर था 20 नंबर का, ये जो है सी सेट का पेपर था, लेकिन हमारे पास इसका जो एक्सप्लेनेशन था वो उपलब्ध नहीं था, जिस कारण से हम लोग अभी ये 20 नंबर के टेस्ट पेपर को कल सॉल्व करेंगे। लेकिन आज हम लोग जो है 21 नंबर के टेस्ट पेपर को सॉल्व करेंगे, जो Uttar Pradesh special test paper है, और इसके तहत जो है हम लोग 150 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इसके एक्सप्लेनेशन को भी हम लोग विस्तार से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टेस्ट पेपर नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। क्वेश्चन नंबर पहला है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में दे रखा है प्रमुख स्थल और सूची सेकंड में दे रखा है उनसे संबंधित जिलों का नाम। तो यहाँ पे देखा जाए, पहला ए ऑप्शन में है भारद्वाज आश्रम, ये कहाँ पर है? ये प्रयाग प्रयागराज में है, तो इसका मिलान दूसरे से हो जाएगा। अगला है राधाकुंड, तो राधाकुंड कहाँ पे है? मथुरा में है, इसका मिलान हो जाएगा तीसरे से। गीता वाटिका है, ये कहाँ पे है? गोरखपुर में है, तो इसका मिलान जो है पहले से हो जाएगा। अगला है दधीची आश्रम, ये कहाँ पे है? सीतापुर में, इसका मिलान चौथे से हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, बरेड़ी नृत्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, यह नृत्य जो है बुंदेलखंड की संस्कृति से जुड़ा हुआ है। दूसरा कथन है, दिवाली त्योहार के एक दिन पूर्व किया जाता है यह जो है नृत्य। और तीसरा कथन है कि जो नर्तक है वो सुंदर एवं आकर्षक आकर्षक जो है परिधान पहनते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है कि सही कथनों का यहाँ पे चुनाव करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे पहला और तीसरा सही है, जबकि यहाँ पे दूसरा कथन गलत हो जाता है, क्योंकि यह यह जो नृत्य है यह जो है दीपावली के दूसरे दिन से आरंभ होकर जो है पूर्णिमा तक जो है किया जाता है। और इस नृत्य में जो है नर्तक सुंदर एवं आकर्षक परिधान पहनते हैं और ढोल नगाड़ों के साथ जो है पैरों में घुंघरू पहने हुए, कमर में जो है कमर में जो है पट्टा और हाथों में लाठियां लिए जो है नृत्य करते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है, पहला और तीसरा ही सही होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर तीसरा, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में मेला दे रखा है, प्रमुख मेले हैं, और सूची सेकंड में उनका स्थल है। तो यहाँ पे देखा जाए पहला ऑप्शन है सैयद सलार मेला, ये कहाँ पर होता है? ये मेला भरता है बहराइच में।
तो इसका मिलान होगा पहले से। अगला है ढाई घाट का मेला, ये कहाँ पर भरता है? ये शाहजहाँपुर में भरता है, तो यहाँ पे तीसरे से मिलान हो जाएगा। अगला है कजरी मेला, ये महोबा में भरता है, तो यहाँ पे चौथे का मिलान हो जाएगा। अगला है रथ यात्रा मेला, ये वाराणसी में होता है, ठीक है, तो ये जो है दूसरे से मिल जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश में कपास की खेती गंगा, यमुना, दोआब और बुंदेलखंड क्षेत्र में की जाती है। दूसरा कथन है कि इन क्षेत्रों में छोटे रेस की कम व लंबे रेस की अधिक कपास उगाई जाती है। तो उपरोक्त में से सही कथन का चुनाव करना है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे देखा जाए पहला स्टेटमेंट तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ छोटे रेशे की अधिक और लंबे रेशे की कम कपास उगाई जाती है, जस्ट विपरीत होता है। तो यहाँ पे केवल पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांचवा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि केन नदी जो है वो जालौन में भोजहा के निकट यमुना नदी में मिल जाती है, जबकि दूसरा कथन है कि बेतवा नदी हमीरपुर के निकट यमुना नदी में मिल जाती है। तो सही कथन का यहाँ पे चुनाव करना है। तो यहाँ पे देखा जाए पांचवें में, तो यहाँ पे पांचवें में देखा जाए तो पहला कथन यहाँ पे सही हो जाता, गलत हो जाता है, माफ़ कीजिएगा गलत हो जाता है, क्योंकि केन नदी का उद्गम जो होता है वो कैमूर पहाड़ियों से, से होता है और ये बुंदेलखंड से गुजरती हुई बांदा में प्रवेश करती, बांदा जिले में प्रवेश करती है और बांदा में ही जो ये भोजहा जो एक क्षेत्र पड़ता है यहाँ पे यमुना नदी में जो है विलोपित विलोपित हो जाती है, जबकि जो है दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छठवां, बाण सागर नहर से लाभान्वित जिले कौन से हैं? तो यहाँ पे बाण सागर नहर परियोजना जो है मिर्जापुर के ग्राम चनईपुर में स्थित है और जो है यह जो है मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली और प्रयागराज आदि जिले इससे लाभान्वित होते हैं, लेकिन यहाँ पे हमीरपुर जिले का जिक्र नहीं आता है। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? C option. अगला है क्वेश्चन नंबर सातवां, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में देखा जाए तो रामसर स्थल है, सूची सेकंड में देखा जाए तो उनसे उनसे संबंधित जिले हैं। तो सांडी पक्षी विहार कहाँ पे है? तो सांडी पक्षी विहार जो है हरदोई में है, तो इसका मिलान होगा चौथे से। अगला है सरसई नवार झील, ये कहाँ पे है? इटावा में है। और अगला है सुर सरोवर कहाँ पे है? आगरा में। अगला है बखीरा पक्षी विहार कहाँ पे है? संत कबीर नगर में। तो इस प्रकार यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में है नदी, सूची सेकंड में है किनारे स्थित जो है स्थान है। तो राप्ती नदी के किनारे कौन सा जो है स्थान है, जो है बरहज है, तो इसका मिलान दूसरे से हो जाएगा। गोमती नदी के किनारे आ, कौन सा शहर है, तो गोमती नदी के किनारे जो है सुल्तानपुर है, चौथे से मिलान हो जाएगा। सरयू नदी के तट पे जो है देखा जाए तो बड़हलगंज पड़ता है, पहले से मिलान हो जाएगा। यमुना नदी के किनारे मथुरा पड़ता है, तीसरे से मिलान हो जाएगा। तो यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौवां, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि चित्रकूट बांदा सहित कुल आठ जिलों से होकर गुजरता है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, ऐसा कथन पहला कहता है। दूसरा कथन है कि देश का दूसरा सोलर एक्सप्रेसवे है ये। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में जो अभी हाल ही में बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे बना है, तो ये एक्सप्रेसवे जो है चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया और इटावा सहित कुल जो है सात जिलों से होकर गुजरता है, जबकि इसमें आठ लिखा है, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। और यह देश और राज्य का पहला जो है सोलर एक्सप्रेसवे है, जबकि जो है पहला है यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा है दूसरा, दोनों स्टेटमेंट गलत हुए, गलत है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि अतरौली घराना ध्रुपद धमार गायन के लिए प्रसिद्ध है। दूसरा कथन है कि किराना घराना के संस्थापक जो है खुर्शीद अली खान है। तीसरा कथन है फयाज खां और स्वामी जो है बल्लभ दास लखनऊ घराने से संबंधित हैं। तो उपरोक्त में से सही कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पे देखा जाए दसवें में तो पहला तो सही है, यहाँ पे पहला सही है कि जो है पहला यहाँ पे सही है, जबकि जो है यहाँ पे किराना घराने की बात हो रही है तो किराना घराना का मूल स्थान जो है जो है मुजफ्फरनगर जिला है। और जो है यहाँ देखा जाए तो इसके संस्थापक जो थे बंदे अली खां को माना जाता है, ना कि जो है खुर्शीद अली खां को, इसलिए यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। इसके अलावा फयाज खां और स्वामी बल्लभ दास जो है आगरा घराने के प्रमुख थे, ना कि लखनऊ घराने के, इसलिए तीसरा स्टेटमेंट भी गलत है। तो केवल पहला सही था, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, 1926 में स्थापित marriage college of Hindustani music के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि 1960 ईस्वी में इसका नाम जो है भारत खंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय रखा गया। दूसरा कथन है इस, इस महाविद्यालय को 2000 में डीम्ड विश्वविद्यालय का स्तर प्रदान किया गया। उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तो दोनों ही कथन यहाँ पे सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारहवां, निम्न कथनों पर विचार करते हुए सही कथन का चुनाव करें। पहला कथन है कि भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना 1975 ईस्वी में की गई। दूसरा कथन है यह, यह अकादमी अयोध्या में स्थित है। तो यहाँ पे देखा जाए तो बारहवें में पहला कथन तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा कथन यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि भारतेंदु नाट्य अकेडमी जो है लखनऊ में स्थित है, ठीक है, तो यहाँ पे दूसरा गलत है, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरहवां, जनजाति एवं लोक कला संस्कृति संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यहाँ पे देखा जाए तो यह जो है लखनऊ में स्थित है, डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमिलित है? एक तरफ योजना है, दूसरी तरफ उनके प्रारंभ होने का वर्ष है। तो हरित पट्टी विकास योजना के संदर्भ में बात की जाए तो हरित पट्टी विकास योजना जो है 2012-13 में शुरू हुई थी, 2012-13 में, तो ये जो है गलत हो गया। अगला है टोटल फॉरेस्ट कवर योजना, टोटल फॉरेस्ट कवर योजना 2014-15 में हुई थी। और वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना जो है यह 2007-8 में शुरू की गई थी, ये बिल्कुल सही है, तो यही सही होगा। और ऑपरेशन ग्रीन योजना जो है ये जो है कब शुरू हुई थी? तो ये जो है 2001 में शुरू की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि चित्रकूट जिले में स्थित रानीपुर वन्य जीव विहार को उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है। दूसरा कथन है यह देश का जो है बावनवां टाइगर रिजर्व है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे पहला कथन तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा कथन यहाँ पे गलत है, क्योंकि यह जो है अब प्रदेश का चौथा और भारत का तिरपन, तिरपनवा जो है टाइगर रिजर्व है, इसलिए दूसरा कथन गलत है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह है, उत्तर प्रदेश में सोना किन किन क्षेत्रों में पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में सोना जो है आ, कुछ मात्रा में शारदा और रामगंगा नदियों के रेतों में, ललितपुर जिले के भीखमपुर क्षेत्र में तथा सोनभद्र के हरदी क्षेत्र में होने की संभावना बताई गई है। तो यहाँ पे पहला एक तो सही है, आ, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, चूना पत्थर की जो है संचित राशि की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो इसमें उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन यहाँ पे सही नहीं है? तो अठारह में देखा जाए तो यहाँ पे जो है आ, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के जो है कुल आठ जिले आते हैं, ये आपको पता है। और जो है जबकि पुलिस कमिश्नर प्रणाली के तहत जो है सात जिले लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, वाराणसी, कानपुर, गाजियाबाद, प्रयागराज और आगरा में जो है पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू है। तो यहाँ पे जो है गलत के लिए पूछा गया था, तो यहाँ पे आठ नहीं होगा, यहाँ पे सात होता तो सही होता, यही गलत है। और प्रयागराज सबसे अधिक विधानसभा सीटों वाला जिला है, ये भी सही है, पहला भी सही है और यहाँ पे डी भी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उत्तर प्रदेश विधानसभा में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या का कौन सा युग्म सही है? तो यहाँ पे जो है 2017 के संदर्भ में बात की जाए तो उत्तर प्रदेश विधानसभा की कुल जो है छियासी सीटें आरक्षित थी, जिसमें चौरासी सीटें जो है अनुसूचित जाति के लिए और दो सीटें सीटें जो है अनुसूचित जनजाति के लिए। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? C option. Next है क्वेश्चन नंबर बीस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश में कुल अठारह नगर निगम हैं। दूसरा कथन है उत्तर प्रदेश में सत्रह मंडल हैं। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो उत्तर प्रदेश में जो है कितने सत्रह नगर निगम है, ना कि अठारह है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो गया। और जो है जिसमें से जो है शाहजहाँपुर जो है अभी हाल ही में बना है, और जबकि मंडलों मंडलों की संख्या जो है अठारह है, ना कि सत्रह है। तो यहाँ पे दूसरा भी गलत है। तो इस प्रकार यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए ये ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है कि न्यायिक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान जो है प्रयागराज में है, जबकि ये लखनऊ में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। तो ये कथन सही नहीं है। बाकी जो है बी सी डी सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तथा कूट के माध्यम से सही कथन का चुनाव करें। पहला कथन है कि गोविंद बल्लभ पंत स्वतंत्रता के बाद प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बने। तो यहाँ पे जो है पहला स्टेटमेंट सही है। अगला है चौधरी चरण सिंह तथा विश्वनाथ प्रताप सिंह ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने मुख्यमंत्री के साथ साथ देश के प्रधानमंत्री का पद भी संभाला है, ये भी सही है। लेकिन अब जो है एक और व्यक्ति बन गए हैं जो है गुजरात के जो पूर्व जो है मुख्यमंत्री थे, अभी जो है वर्तमान जो है जो है प्रदेश के प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, वो भी ऐसे ही व्यक्ति बन गए हैं। लेकिन वो जो है उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं थे, लेकिन उत्तर प्रदेश से वो लोकसभा चुनाव वाराणसी से जरूर लड़ रहे हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट है तीसरा नंबर स्टेटमेंट कि पुरुषोत्तम दास टंडन प्रथम विधानसभा अध्यक्ष बने, तो ये भी सही है। अगला है अब तक तीन महिलाएं प्रदेश में मुख्यमंत्री पद को संभाल चुकी हैं। अब तक जो है तीन जो है मुख्य मुख्यमंत्री के पद को जो है संभाल चुकी महिलाएं कौन कौन सी हैं? एक जो है सुचेता कृपलानी है और जो है एक जो है मायावती हैं, जो प्रदेश की जो है मुख्यमंत्री बन चुकी हैं।
तो यहाँ पे जो है चौथा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि जो है तीन नहीं सिर्फ दो ही महिलाएं जो है इस पद को जो है सुशोभित कर चुकी हैं। तो यहाँ पे जो है सही जवाब होगा सी ऑप्शन, पहला दूसरा तीसरा सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि प्रदेश एवं देश में प्रथम नियमित दुग्ध संघ की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में लखनऊ में की गई थी। दूसरा कथन है कि ऑपरेशन फ्लड उन्नीस सौ तिहत्तर में राज्य के तीन जिलों में प्रारंभ किया गया था। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तेईस नंबर में, तो यहाँ पे पहला दूसरा दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है किसान मित्र योजना दो हज़ार एक में प्रारंभ की गई। दूसरा कथन है किसान क्रेडिट कार्ड योजना दो हज़ार दो में प्रारंभ की गई। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो चौबीस में हम लोग देखते हैं कि पहला ऑप्शन तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाता है। ठीक है, किसान मित्र योजना की शुरुआत जो है अठारह जून दो हज़ार एक में की गई, जबकि किसानों को जो है समय से कृषि कार्य हेतु बैंक से कम ब्याज दर पर ऋण सुविधा उपलब्ध कराने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार के मध्य जो है चलाई गई। तो यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, पहला सही हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए सही सुमेलित कौन सा नहीं है, मुख्यमंत्री कृषि दुर्घटना कल्याण योजना जो है सही ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जो है यह जो है सितंबर दो हज़ार उन्नीस में जो है शुरू की गई थी, ना कि दो हज़ार सत्रह में। बाकी जो है सही सुमेलित है, तो ये गलत था सुमेलित। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी का विस्तार किन जिलों में पाया जाता है? तो लाल मिट्टी का जो है विस्तार जो है दक्षिणी प्रयागराज, झांसी, झांसी, मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली। तो यहाँ पे सही जवाब होगा डी ऑप्शन, कौशाम्बी यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, नहरों से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट के माध्यम से सही कथन का चुनाव कीजिए। पहला कथन है कि ऊपरी गंगा नहर हरिद्वार के समीप से गंगा नदी के बाएं किनारे से निकलती है या निकाली जाती है। दूसरा कथन है आगरा नहर दिल्ली के पास यमुना नदी के दाहिने किनारे से निकाली गई है। तो यहाँ पे सही कथन का चुनाव करना है। तो सत्ताईस में देखा जाए तो ऊपरी गंगा नहर, नहर जिसका निर्माण जो है अठारह सौ चालीस से अठारह सौ चौवन के मध्य जो है किया गया और यह जो है हरिद्वार के समीप जो है गंगा नदी के दाहिने किनारे से निकाली गई थी। जबकि आगरा नहर के बारे में बात की जाए तो यह जो है अठारह सौ चौहत्तर में बनाई गई और यह जो है दिल्ली के समीप जो है ओखला पड़ता है एक क्षेत्र, यहाँ से जो है यमुना नदी के दाहिने किनारे से इस नहर को निकाला गया। तो इस प्रकार देखा जाए तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है क्योंकि यहाँ पे बाएं का जिक्र है और जबकि दाएं किनारे से निकाली गई तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, जबकि दूसरा सही है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 28, उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? तो यहाँ पे जो, जो है देखा जाए तो पूर्वी यमुना नहर जो है उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर है और इसका निर्माण जो है 1830 ईस्वी में किया गया और यह सहारनपुर में जो है यमुना नदी के बाएं किनारे से निकाली गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29, उत्तर प्रदेश में बहने वाली सई नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो सई नदी जो है गोमती नदी की सहायक नदी है और यह हरदोई जिले के जो है भिजवान झील से निकलती है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30, निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा गया है तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है कि जो है जो है रंगवा बांध नहर जो है केन नदी पर बनाया गया है, ये यहाँ पे सही नहीं है क्योंकि जो है यह बांध के बारे में बात की जाए, ये जो बांध है रंगवा बांध, ये जो है नहर जो है केन नदी की सहायक नदी है एक जो है कौन सी नदी है, केन नदी की सहायक नदी कौन सी है, जो है वरर नई नदी है एक पड़ती है, वरर नई नदी पड़ती है जो केन नदी की जो है ट्रिब्यूटरी है, उस नदी से जो है उस नदी से जो है रंगवा बांध नहर निकाला गया है। तो यहाँ पे ये जो है गलत था, बाकी ए बी और डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा गया है तो यहाँ पे देखा जाए 31 नंबर में तो यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है। पनकी ताप परियोजना जो है, ताप परियोजना जो है कानपुर जिले में स्थित है, ना कि हापुड़ में, तो ये सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32, राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम द्वारा स्थापित कौन सी परियोजना कोयला आधारित नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए तो अभी उत्तर प्रदेश में जो है कुल जो है कितनी कितनी जो है विद्युत परियोजनाएं संचालित हैं, तो कुल जो है 9 विद्युत परियोजनाएं संचालित हैं, जिनमें से जो है दिबियापुर जो औरैया में पड़ती है और दादरी परियोजना जो गौतम बुद्ध नगर में है, ये जो है गैस आधारित परियोजनाएं हैं, जबकि रिहंद परियोजना, ऊंचाहार परियोजना, टांडा परियोजना, मेजा परियोजना जो है कोयला आधारित हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे दादरी का जिक्र है, दादरी जो है गैस आधारित जो है परियोजना है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33, निम्न कथनों पर विचार करें। तो पहला कथन है कि पीएम श्री योजना एक केंद्र आधारित योजना है जिसके जो है जिसके द्वारा स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा एवं नई शिक्षा नीति से जोड़ा जाएगा। दूसरा कथन है कि जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश में 928 पीएम श्री स्कूलों का प्रारंभ किया गया। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? इसका प्रारंभ जो है जो है 2022 में किया गया इस योजना का, पीएम श्री योजना का, और इसके माध्यम से पाँच वर्ष में पूरे भारत के जो है 14,500 स्कूलों को अपग्रेड किया गया है या अपग्रेड और भी किया जाएगा और नई शिक्षा नीति से इसको जोड़ा जाएगा। इसके अलावा 4 जनवरी 2024 को पहले चरण में उत्तर प्रदेश में जो है 928 सरकारी स्कूलों को पीएम श्री योजना के तहत प्रारंभ किया गया। तो यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, जनवरी ग्यारह जनवरी 2024 को नागर विमानन मंत्री ने उत्तर प्रदेश में एक महीने में कितने हवाई अड्डों का उद्घाटन करने की घोषणा की है? तो यहाँ पे देखा जाए पाँच नए हवाई अड्डों को जो है चालू करने की घोषणा की गई है। कौन कौन से? आजमगढ़, अलीगढ़, अलीगढ़ जो है, मुरादाबाद, चित्रकूट और श्रावस्ती। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, दिसंबर 2023 में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस जिले में 19 हेल्थ एटीएम का शुभारंभ किया है? तो यहाँ पे देखा जाए तो 19 हेल्थ एटीएम का शुभारंभ जो है गोरखपुर जिले में किया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, हाल ही में केंद्र एवं राज्य सरकार के संयुक्त पहल के तहत उत्तर प्रदेश के किन जिलों में नए सॉफ्टवेयर पार्क स्थापित करने को मंजूरी दी गई है? तो ये जो है सॉफ्टवेयर पार्क जो है कहाँ पे बनेंगे? आगरा में, बरेली में, गोरखपुर में और वाराणसी में। तो यहाँ पे चारों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, इसलिए ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और जबकि अभी वर्तमान में बात की जाए तो वर्तमान में जो है कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, नोएडा और मेरठ में जो है सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क पहले से स्थापित हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश सरकार महाराजगंज जिले में वन टांगिया वन टांगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित कर रही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट है इस पहल का उद्देश्य समुदाय के युवाओं और महिलाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करना है। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे सैंतीस में हम देखते हैं तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। हालांकि प्रदेश की सरकार जो है वन टांगिया समुदाय के सदस्यों के कौशल को निखारने के लिए जो है गोंडा जिले में वन टांगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित कर रही है, ना कि महाराजगंज जिले में। इसलिए यहाँ पे पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश के 18 मंडलों में दीदी कैफे खोले जाएंगे। दूसरा कथन है इसका मुख्य उद्देश्य शहरी निम्न मध्यम वर्ग सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना है। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो अड़तीस में देखा जाए तो यहाँ पे जो है जो 18 मंडल नहीं 17 नगर निगम वाले शहरों में दीदी कैफ़े खोले जाएंगे, ठीक है। और जो है दीदी कैफ़े शुरू करने का मुख्य उद्देश्य है कि शहरी गरीब सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं को रोजगार उपलब्ध करवाना। तो यहाँ पे जो है दूसरा स्टेटमेंट भी यहाँ पे गलत है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि सितंबर 2023 में ग्रेटर नोएडा में उत्तर प्रदेश की पहली अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। दूसरा कथन है इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए उनतालीस में तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट सही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इसका उद्घाटन जो है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस, उत्तर प्रदेश में विशेष आर्थिक क्षेत्र की तर्ज पर विशेष शैक्षिक परिक्षेत्र किन दो शहरों में बनाए जा रहे हैं? तो ये जो है दो परिक्षेत्र जो है पहले चरण में नोएडा और लखनऊ में बनाए जा रहे हैं। ये शैक्षिक परिदेश जो है बहुआयामी शिक्षा, शोध व कौशल विकास पर काम करेंगे। तो यहाँ पे सही जवाब होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्न कथनों पर विचार करें। तो पहला कथन है कि हर घर पेयजल पहुंचाने के मामले में उत्तर प्रदेश का बुलंदशहर जिला पूरे देश में प्रथम स्थान पर है, जबकि दूसरा कथन है कि इस योजना के अंतर्गत देश के शीर्ष दस जिलों में सात जिले उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है ये आपको बताना है। तो इकतालीस में देखा जाए तो इकतालीस में देखा जाए तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही है, दोनों कथन यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्रवाह के आधार पर राज्यों की जारी हालिया रैंकिंग में उत्तर प्रदेश ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें उत्तर प्रदेश ने जो है ग्यारहवां स्थान प्राप्त किया है, ए बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 43, हॉकी को समर्पित देश का पहला मेजर ध्यानचंद म्यूजियम की स्थापना उत्तर प्रदेश के किस जिले में की गई है? तो इसकी स्थापना जो है झांसी में किया गया और जो है यह जो है हॉकी को समर्पित देश का पहला म्यूजियम है और इसकी जो है इसका अनावरण जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा जो है उनतीस अगस्त 2023 को खेल दिवस के जो है शुभ अवसर पर किया गया। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 44, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में नौसेना सौर संग्रहालय का निर्माण किया जा रहा है। दूसरा कथन है कि 21 अक्टूबर 2023 को इसका शिलान्यास रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे चौवालीस में जो है पहला स्थान, पहला ऑप्शन तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत है, क्योंकि इसका शिलान्यास जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा किया गया।
अगला है क्वेश्चन नंबर 45। 45 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जेवर हवाई अड्डे के पास एक अत्याधुनिक जो है मेडिटेक पार्क विकसित किया जा रहा है। दूसरा कथन है ललितपुर में एक जो है फार्मास्यूटिकल पार्क बनाया जा रहा है। तीसरा कथन है पीलीभीत में एक बायोटेक पार्क विकसित किया जा रहा है। चौथा कथन है कि 27 से 29 अक्टूबर 2023 तक नोएडा में तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव का आयोजन किया गया है। तो यहाँ पे सही कथनों का चयन करना है। तो यहाँ पे पैंतालीस में देखा जाए तो पहला, दूसरा, तीसरा सही है, जबकि चौथा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, क्योंकि इसका आयोजन नोएडा में नहीं बल्कि लखनऊ में किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश ने अंतर्देशीय मत्स्य पालन में सम, में संपूर्ण देश में पहला स्थान प्राप्त किया है। दूसरा कथन है उत्तर प्रदेश को यह पुरस्कार मुंबई में 21 से 22 नवंबर 2023 को हुए ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया 2023 में प्रदान किया गया। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तो छियालीस में देखते हैं तो यहाँ पे केवल पहला स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, नवंबर 2023 में उत्तर प्रदेश कैबिनेट में किन किन जिलों में राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी गई है? तो यहाँ पे देखा जाए सैंतालीस में जो है बी ऑप्शन सही है, गोंडा, मिर्जापुर और मुरादाबाद जिले में इसकी स्थापना की जा रही है, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में लड़कियों और महिलाओं की सुरक्षा बढ़ाने के लिए एक सुरक्षित शहरी योजना, जिसे सेफ्ट सिटी परियोजना भी कहा जाता है, उसकी शुरुआत की है। दूसरा कथन है सेफ्ट सिटी प्रोजेक्ट सत्रह नगर निगमों के साथ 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 गौतम बुद्ध नगर में भी चलाया जाएगा। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो अड़तालीस में देखा जाए दोनों ही कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है दिसंबर 2023 में मिर्जापुर में तीन दिवसीय राज्य स्तरीय राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया। दूसरा कथन है यह कार्यक्रम भारत सरकार के राष्ट्रीय विज्ञान एवं संचार प्रौद्योगिकी परिषद द्वारा आयोजित किया जाता है। तो यहाँ पे उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे उनचास में हम लोग देखते हैं तो उनचास में जो है दोनों ही कथन यहाँ पे सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर पचास, उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रसिद्ध साधु टी टी एल वासवानी के जन्म दिवस को no non no no non veg day घोषित किया है। इनका जन्म दिवस किस तिथि को होता है? तो यहाँ पे 50 में सही है, इनका जो है जन्म दिवस 25 नवंबर को होता है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में 800 मेगावाट का सौर पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? तो यहाँ पे जो है इक्यावन में देखा जाए तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है कि चित्रकूट में इसकी घोषणा की गई है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन, उत्तर भारत का पहला हिंदी डीम्ड विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनाया जा रहा है? तो यह डीम्ड विश्वविद्यालय जो है कहाँ पर बनाया जा रहा है? आगरा स्थित केंद्रीय हिंदी संस्थान को जो है आ, उत्तर भारत का पहला हिंदी डीम्ड विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर तिरपन, फरवरी 2023 में तीन दिवसीय यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के दौरान सर्वाधिक निवेश प्राप्त करने वाले जिलों का सही क्रम क्या है? तो इसमें जो है क्रमबद्ध तरीके से देखा जाए तो पहला स्थान गौतम बुद्ध नगर का है, दूसरा है आगरा का, तीसरा लखनऊ का, चौथा गोरखपुर का, पांचवा वाराणसी का, छठा झांसी का। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, उत्तर प्रदेश लोकायुक्त से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है कि इस अधिनियम के तहत जो है सितंबर 1975 को प्रथम लोकायुक्त न्यायमूर्ति जो है विश्वम्भर दयाल को जो है नियुक्त किया गया। तो यहाँ पे जो है ये जो है गलत है, क्योंकि जो है चौदह सितंबर 1977 को जो है इनकी नियुक्ति हुई थी, ना कि पिछहत्तर में, तो ये गलत था, बाकी सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 55, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन अक्टूबर 2002 में किया गया। दूसरा कथन है उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग का गठन सितंबर 2005 में किया गया। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है? तो पचपन में देखा जाए, पचपन में देखा जाए तो यहाँ पे जो है पहला दूसरा दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे छप्पन में देखा जाए तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है कि उत्तर प्रदेश का प्रथम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क जो है लखनऊ में स्थापित किया गया है, ये सही नहीं है, जबकि जो है यहाँ पे लखनऊ की बजाय गौतम बुद्ध नगर होना चाहिए तो सही होता, तो इसलिए ये गलत है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन गलत है। जबकि उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद जो है लखनऊ में है और भारतीय चारा चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान जो है झांसी में और उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान काउंसिल जो है शाहजहांपुर में है।
अगला है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो संग्रहालयों का मिलान करना है उनकी स्थिति से। तो यहाँ पे सत्तावन में बी ऑप्शन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय जो है कहाँ पर है? रामपुर जिले में है, जबकि सामने लिखा है जो है अंबेडकर नगर। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा, बाकी जो है सही मिलान थे। और इसकी स्थापना की बात की जाए तो 2004 में हुई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो अट्ठावन में देखा जाए तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है कि सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला हापुड़ है, जबकि जो है हापुड़ की बजाय जो है बागपत है, इसलिए ये जो है कथन सही नहीं है। तो यहाँ पे गलत के लिए पूछा गया कि गलत कौन सा है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 59, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा गया है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ जो है इसकी स्थापना 2002 में नहीं 2000 में हुई थी, इसलिए ये जो है मिलान गलत है, बाकी सही है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर साठ है। साठ नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण बोर्ड का गठन किस वर्ष किया गया? तो यहाँ पे देखा जाए साठ में तो इसका जो है गठन जो है उन्नीस सौ पिछहत्तर में जो है किया गया। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकसठ है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। पारंपरिक कला है और संबंधित स्थान है। तो यहाँ पे देखा जाए तो मिट्टी के बर्तन के लिए देखा जाए, मिट्टी के बर्तन के लिए खुर्जा होगा सही, काष्ठ नक्काशी के लिए होगा बरेली, और काष्ठ पादुका के लिए होगा पीलीभीत, और जरी के लिए सहारनपुर। तो इस प्रकार यहाँ पे देखा जाए तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बासठ है। बासठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड लखनऊ में स्थित है। दूसरा कथन है इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में की गई थी। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे जो है आ, यह जो है कानपुर में स्थित है, ना कि लखनऊ में, तो इसलिए पहला गलत है, दूसरा सही है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए औद्योगिक विकास प्राधिकरण है और स्थापना वर्ष है। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे देखा जाए तिरसठ में तो यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे सही सम्मिलित नहीं है, जो है सतहरिया औद्योगिक विकास प्राधिकरण सीडा जिसे कहा जाता है, इसका गठन जो है 1989 में जो है किया गया। कहाँ पर? जौनपुर के मछली शहर तहसील के ग्राम सतहरिया तथा उसके आसपास के सैंतीस ग्रामों में इसकी जो है स्थापना की गई। तो यहाँ पे 1989 होना चाहिए, ये सही सुमिलित नहीं है। अगला है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, उत्तर प्रदेश में कागज़ की सर्वाधिक मिलें कहाँ पर स्थित हैं? तो जो है कागज़ की सर्वाधिक मिलें मुजफ्फरनगर में है, उसके बाद मेरठपुर और सहारनपुर में है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, उत्तर प्रदेश में चीनी मिट्टी उद्योग किन क्षेत्रों में विकसित है? तो ये जो है खुर्जा और बुलंदशहर में जो है चीनी मिट्टी के जो है बर्तन हैं विशेष रूप से बनाए जाते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त जो है मिर्जापुर, सोनभद्र और गाजियाबाद में भी ये काफ़ी विकसित हैं। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन सही हैं, ये ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर छाछठ, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें। तो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान करते हैं। तो इंडियन आ, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री जो है रायबरेली में है और ट्रांसफार्मर फैक्ट्री जो है झांसी में है और कृत्रिम अंग निर्माण निगम जो है कहाँ पे है? कानपुर में है और जो है उर्वरक कारखाना जो है फूलपुर प्रयागराज में है। तो इसका मिलान होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सड़सठ, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना दिसंबर 1972 में की गई। दूसरा कथन है कि उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना दिसंबर 1976 में की गई। तो सही कथन का यहाँ पे चुनाव करना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो 67 में देखा जाए तो जो है संस्कृत के लिए जो है इसकी स्थापना 1976 में हुई और इसकी स्थापना 1972 में हुई। तो यहाँ पे दोनों कथन गलत हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो अड़सठ में देखा जाए तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है कि 26 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी को प्रदेश के सभी कार्यालयों में राज राजभाषा हिंदी को अनिवार्य कर दिया गया। तो इसकी अनिवार्यता जो है 1968 में हुई थी, ना कि उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में, इसलिए यहाँ पे बी ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 69, प्रसिद्ध संत संत जो है रैदास के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे जो है 69 में देखा जाए तो ये सगुण ब्रह्मा के उपासक थे, ये सही नहीं है। यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे गलत है, जबकि वे सगुण नहीं निर्गुण ब्रह्मा के उपासक थे और इन्होंने जो है रामदासी संप्रदाय की स्थापना की तथा जो है बानी नाम से कुछ जो है छंदों की रचना की।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, बीरबल के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा गया है। तो बीरबल का जन्म जो है उत्तर प्रदेश के जालौन के कालपी नामक गांव गांव में 1528 में एक ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ और इनका मूल नाम जो है महेश दास था। और ये जो है पहले यह जो है रीवा नरेश रामचंद्र बघेल के दरबार में थे, फिर आमेर के राजा भगवान दास के दरबार में चले गए और अकबर ने इन्हें जो है कविराज की उपाधि प्रदान की थी। तो इस संदर्भ में देखा जाए तो यहाँ पे एटा नहीं जालौन जिला होना चाहिए था, तो सही होता है, इसलिए ये ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे इकहत्तर में देखा जाए तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है श्रृंगी ऋषि का मंदिर जो है झांसी में नहीं है, फर्रुखाबाद में है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही मिलान नहीं है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि पाई डंडा नृत्य जो है बुंदेलखंड का जो है एक जो है आ, जो है प्रसिद्ध लोक नृत्य है। दूसरा कथन है जो है जोगनी नृत्य जो है पूर्वांचल क्षेत्र का एक प्रसिद्ध नृत्य है। तो यहाँ पे देखा जाए बहत्तर में बहत्तर में जो है पहला कथन तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा कथन यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि जोगिया नृत्य जोगनी नृत्य जो है अवध क्षेत्र में रामनवमी के त्यौहार पर किया जाने वाला प्रसिद्ध जो है नृत्य है, ना कि पूर्वांचल में। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट ही सही होगा, दूसरा गलत है। अगला क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि वृंदावन में प्रत्येक वर्ष स्वामी हरिदास संगीत सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। दूसरा कथन है स्वामी हरिदास को मंदिरों में ध्रुपद गायन द्वारा अर्चना पद्धति का प्रवर्तक माना जाता है। तो सही कथनों का यहाँ पे चयन करना है। तो यहाँ पे तिहत्तर में हम लोग ये देखते हैं कि दोनों कथन यहाँ पे सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, 2011 की जनगणना के अनुसार कूट से सही कथन का चुनाव करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। दूसरा कथन है प्रदेश में देश के कुल आबादी का 16.5 प्रतिशत लोग रहते हैं। और तीसरा कथन है मुरादाबाद जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा जिला है। चौथा कथन है राज्य की दस की जनसंख्या वृद्धि दर 19.23 प्रतिशत थी। तो यहाँ पे सही कथन का चुनाव करना है। तो चौहत्तर में देखा जाए तो पहला, दूसरा, तीसरा सही है, जबकि यहाँ पे चौथा कथन यहाँ पे गलत हो जाता है। चौथा यहाँ पे इसलिए गलत हो जाता है कि जो है 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की 10 की वृद्धि जो थी वो जो है 20.23 प्रतिशत थी और राज्य में जो है देश की कुल आबादी का जो है 16.51 प्रतिशत लोग रहते हैं।
तो यहाँ पे चौथा स्टेटमेंट गलत था, जबकि पहला, दूसरा, तीसरा सही था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 75, 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले जिले बढ़ते क्रम में कौन से हैं? तो यहाँ पे देखा जाए ललितपुर है पहले, बढ़ते क्रम में जो है ललितपुर है 242, सोनभद्र है 270, जनघनत्व के जनसंख्या घनत्व के बारे में बात हो रही है। हमीरपुर का जन जनसंख्या घनत्व है 275 और महोबा का है 279। तो यहाँ पे सही जवाब होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 76, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की जो लंबाई है 340.82 किलोमीटर है। दूसरा कथन है यह एक्सप्रेसवे राज्य के 9 जिलों से होकर गुजरता है। तो सही कथनों का यहाँ पे चयन करें। तो यहाँ पे जो है आ, जो है सही कथन होगा जो है सी ऑप्शन, दोनों ही कथन यहाँ पे सही जवाब होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 77, रेलवे से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन यहाँ पे सही नहीं है? तो यहाँ पे जो है 77 का जो है देखा जाए तो यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है, क्योंकि जो है उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में एक बिजली ड्राइवर प्रशिक्षण केंद्र बनाया गया है, जबकि रेल सुरक्षा आयोग का मुख्यालय जो है लखनऊ में है और गोरखपुर में जो है एक रेल कोच रिपेयर कारखाना है। तो इस प्रकार से यहाँ पे ए, बी और डी सही थे, जबकि प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी जो है मार्च 1859 ईस्वी में प्रयागराज से कानपुर तक चलाई गई थी, जबकि यहाँ पे लिखा है 1860 में चलाई गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 78। 78 नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में वायु अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिले कौन से हैं? तो यहाँ पे मथुरा और आगरा है, तो यहाँ पे सही जवाब है डी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79, निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है प्रदेश में 7 जिले नेपाल को स्पर्श करते हैं, प्रदेश के 8 जिले जो है उत्तर प्रदेश राज्य को स्पर्श करते हैं। तीसरा कथन है कि उत्तर प्रदेश के 11 जिले मध्य प्रदेश को स्पर्श करते हैं। चौथा कथन है कि उत्तर प्रदेश के 3 जिले राजस्थान को स्पर्श करते हैं। तो यहाँ पे 79 में देखा जाए तो पहला और तीसरा सही है, जबकि दूसरा और चौथा यहाँ पे गलत है। क्योंकि दूसरा इसलिए गलत है क्योंकि जो है यहाँ पे 7 जिले तो नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं, ये सही है, और 7 जिले ही उत्तराखंड की राज्य की सीमा को स्पर्श करते हैं, ना कि 8। और जो है चौथा इसलिए गलत है कि राजस्थान से जो है 3 नहीं 2 ही जिले जो है राजस्थान की सीमा को स्पर्श करते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, निम्नलिखित में से कौन सा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है? तो सबसे छोटा जिला कौन सा है? जो है 80 में जो है देखा जाए तो वाराणसी जो है सबसे छोटा जिला है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा। वाराणसी का क्षेत्रफल कितना है? 1535 वर्ग किलोमीटर है, जबकि संत कबीर नगर का है 1646 वर्ग किलोमीटर, कौशाम्बी का है एक हज़ार सात सौ, उन्यासी किलो, वर्ग किलोमीटर, औरैया का है 2016 वर्ग किलोमीटर। अगला है क्वेश्चन नंबर 81, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें। तो सूची फर्स्ट में है कांग्रेस का अधिवेशन, सूची सेकंड में है उनसे संबंधित अध्यक्ष। तो बनारस का अधिवेशन हुआ 1905 में, इस समय अध्यक्ष थे गोपाल कृष्ण गोखले। लखनऊ का अधिवेशन हुआ 1899, तो इस समय रोमेश चंद्र दत्त जो है अध्यक्ष थे। और इलाहाबाद का अधिवेशन हुआ अठारह सौ बानवे में, इस समय व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है अध्यक्ष थे। और मेरठ का अधिवेशन हुआ 1946 में, इस समय जे बी कृपलानी अध्यक्ष थे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 82, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। खनिजों का मिलान करना है जिलों से, तो हीरा जो का मिलान होगा, हीरा कहाँ पे पाया जाता है? बांदा में। और जिप्सम कहाँ पे पाया जाता है? हमीरपुर में। और बॉक्साइट कहाँ पे पाया जाता है? ललितपुर में। और डोलोमाइट कहाँ पाया जाता है? सोनभद्र में। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 83, सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाले तीन जिले घटते क्रम में कौन से हैं? तो यहाँ पे देखा जाए कौशाम्बी है, तिरासी में देखा जाए ना, तिरासी में जो है घटते क्रम में कौशाम्बी, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव और रायबरेली। तो यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पे जो है आ, प्रयागराज है। इसके बाद जो है आजमगढ़, जौनपुर, सीतापुर और गोरखपुर का नंबर आता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, पिचासी नंबर क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। एक तरफ उत्पाद है, दूसरी तरफ उनसे संबंधित जिला है। तो गुड़ का उत्पादन कहाँ पे होता है? अयोध्या में। और हैंडलूम का जो है उत्पादन कहाँ पे होता है? हरदोई में। फर्नीचर का उत्पादन कहाँ पे होता है? महाराजगंज में। और मूंग का उत्पादन होता है प्रयागराज में। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 86, अयोध्या जिले से सीमा बनाने वाले जिले कौन से हैं? तो अयोध्या से सीमा बनाने वाले जिले गोंडा, बस्ती, अम्बेडकर नगर, अमेठी, सुल्तानपुर और बाराबंकी हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 87, अयोध्या मंडल के अंतर्गत आने वाले जिले कौन से हैं?
तो 87 में इसके अंतर्गत जो है बाराबंकी, अंबेडकर नगर और सुल्तानपुर और अमेठी। तो इस प्रकार यहाँ पे भी डी ऑप्शन सही जवाब होगा, उपरोक्त तो सभी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 88, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। तो जिलों का मिलान करना है उनके मुख्यालय से। तो सोनभद्र का मुख्यालय कहाँ पे है? रॉबर्ट्सगंज। और जालौन का मुख्यालय कहाँ पे है? उरई। और फर्रुखाबाद का जिले जिला का फर्रुखाबाद का मुख्यालय कहाँ पे है? फतेहगढ़। संभल का मुख्यालय कहाँ पे है? पतासा। तो इस प्रकार यहाँ पे जो है डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि 16 महाजनपद में से 8 आधुनिक उत्तर प्रदेश में मौजूद हैं। दूसरा कथन है कि चेदी महाजनपद की राजधानी अहिछत्र और काम्पिल्य थी। तो सही कथनों का यहाँ पे चयन करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे ए, पहला ऑप्शन तो यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत है, क्योंकि चेदी जो बुंदेलखंड क्षेत्र में आता है इसकी राजधानी जो है शक्तिमती थी। और यहाँ पे देखा जाए जो है एक और है कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में जो है पांचाल पड़ता था, इसकी राजधानी जो है काम्पिल्य थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा है तो एक तरफ विद्रोह केंद्र है, दूसरी तरफ उनके नेतृत्व करता है। तो फैजाबाद में जो विद्रोह हुआ वहाँ पे मौलवी अहमदुल्ला ने नेतृत्व किया, यहाँ पे सही सुमेलित नहीं है। लियाकत अली लिखा है तो गलत है। कालपी में जो विद्रोह हुआ उसमें नेतृत्व जो है तात्या टोपे ने किया, ये सही है। मथुरा की विद्रोह का नेतृत्व जो है देवी सिंह ने किया, ये जो है मिलान जो है गलत है। अगला है मेरठ में जो विद्रोह हुआ उसका नेतृत्व जो है कदम सिंह ने किया, ये भी मिलान गलत है। तो यहाँ पे जो है दूस पहला, तीसरा, चौथा सी ऑप्शन यहाँ पे सही है, ये तीनों जो है सही सुमेलित नहीं है। अगला है क्वेश्चन नंबर 91, वर्ष 1923 में चितरंजन चितरंजन दास ने स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ पर की? तो उन्होंने इसकी स्थापना जो है कहाँ पर की? प्रयागराज में की इसकी स्थापना। ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है। किसके साथ मिलके? मोतीलाल नेहरू के साथ मिलके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 92, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है बाबा रामचंद्र ने 1918 को प्रतापगढ़ में अवध किसान सभा का गठन किया। दूसरा कथन है कि उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन फरवरी 1920 में हुआ। तो सही कथनों का यहाँ पे चयन करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, क्योंकि उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन जो है 1918 में हुआ था और गौरी शंकर मिश्रा, इंद्र नारायण नारायण द्विवेदी और मदन मोहन मालवीय द्वारा जो है किसान सभा का गठन किया गया और इससे जुड़े हुए थे। बाबा रामचंद्र ने 17 अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस सौ बीस को प्रतापगढ़ में अवध किसान सभा का गठन किया। तो यहाँ पे 1920 होना चाहिए था, तो दोनों गलत है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरानवे, थारू जनजाति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश के केवल महाराजगंज जिले में ये निवास करते हैं। दूसरा है लठ भरवा भोज का आयोजन करते हैं ये। तीसरा है विधवा विवाह का विरोध करते हैं। चौथा है संयुक्त परिवार प्रथा है। तो सही कथन का यहाँ पे चुनाव करें तो यहाँ पे दूसरा और चौथा सही है, दूसरा और चौथा यहाँ पे सही है, जबकि तीसरा और पहला यहाँ पे गलत है, क्योंकि जो है थारू जनजाति के लोग जो है महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती, बहराइच और ललितपुर के उत्तरी भाग में निवास करते हैं और ये जो है आ, आ, संयुक्त परिवार प्रथा प्रचलित है इनमें, और परिवार का वृद्ध व्यक्ति ही संपूर्ण परिवार का मुखिया होता है और थारू में विधवा विवाह की प्रथा है तथा इस विवाह के भोज को ही जो है लठ भरवा भोज कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरानवे, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या निम्नलिखित में से किन देशों से अधिक है? पहला जापान, पाकिस्तान, ब्राजील, इंडोनेशिया। तो नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। तो यहाँ पे पहला, दूसरा और तीसरा तो यहाँ पे सही है, जबकि इंडोनेशिया से अधिक नहीं है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है तो उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है। और यहाँ पे जो है विश्व का पांचवा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राष्ट्र जो है आ, अगर जो है उत्तर प्रदेश अलग रा, राष्ट्र बन जाए तो पांचवा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राष्ट्र होगा। पहले पायदान पे चीन, दूसरा भारत, तीसरा अमेरिका, चौथा इंडोनेशिया। तो यहाँ पे सही जवाब है बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचानवे, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। उर्दू अखबार दे रखा है एक तरफ, दूसरी तरफ उनका प्रकाशक दे रखा है। तो यहाँ पे देखा जाए तो जामे जहानुमा दे रखा है, इसका मिलान होगा जो है सदा सुखलाल, तीसरे से हो जाएगा। बी का मिलान होगा जो है पहले से, सी का मिलान होगा दूसरे से, डी का मिलान होगा चौथे से। तो इस प्रकार यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियानवे, वर्ष 1918 में उत्तर प्रदेश किसान सभा गठित की गई थी, निम्नलिखित में से कौन एक जो है इसके गठन के प्रयासों में शामिल नहीं था? तो यहाँ पे जो है शामिल कौन सा था? जो है गौरी शंकर मिश्र, इंद्र नारायण द्विवेदी व मदन मोहन मालवीय सम्मिलित थे, लेकिन जो है जवाहरलाल नेहरू सम्मिलित नहीं थे। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधनों का अवरोही क्रम क्या होगा? तो पहले नलकूप होगा, नलकूप होगा, फिर जो है नहर होगा, फिर जो है ताल तालाब और कुएं होगा, और फिर अन्य साधन होगा। तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि जो है 79% सिंचाई जो है उत्तर प्रदेश में नलकूपों द्वारा ही होती है। इसके पश्चात जो है 19% जो है सिंचाई नहरों द्वारा होती है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में दे रखा है मध्य पाषाण काल, सूची सेकंड में दे रखा है उनसे संबंधित साक्ष्य। तो यहाँ पे देखा जाए तो लहुरा देव का, लहुरा देव का मिलान होगा, जो है कृषि के साक्ष्य मिले हैं यहाँ से लहुरा देव से, और जो है दमदमा से क्या मिले हैं, इक्यानवे मानव जो है समाधान मिले हैं, और लेख, लेखिया से क्या मिले हैं, जो है दो जो है विस्तृणीय समाधान मिले हैं, और जो है सराय नाहर राय से क्या मिला है, जो है मिट्टी के बर्तन मिले हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि ऋषभ देव बनारस के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। दूसरा कथन है कि जो है पार्श्वनाथ का जन्म अयोध्या में इक्ष्वाकु वंशी क्षत्रिय परिवार में हुआ था। तो यहाँ पे सही कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पे जो है ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्योंकि जो है देखा जाए तो ऋषभ देव का जन्म जो है अयोध्या में जो है इक्ष्वाकु वंशी क्षत्रिय परिवार में हुआ था, ना कि पार्श्वनाथ का। इसके अलावा ऋषभदेव ने अहिंसा एवं अनेकतावाद का जो है प्रवर्तन किया और पार्श्वनाथ जो है बनारस के राजा अश्वसेन के पुत्र थे और इनकी माता का नाम जो है वामादेवी तथा पत्नी का नाम प्रभावती था। तो इस प्रकार यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट गलत थे। अगला क्वेश्चन नंबर सौ, सौ नंबर क्वेश्चन है, सोह गौरा अभिलेख के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है मौर्य काल का पत्थर पर लिखित अभिलेख है ये। दूसरा कथन है गोरखपुर के जो है सोह गौरा नामक स्थान से प्राप्त हुआ है। तो सही कथनों का यहाँ पे चयन करें। तो यहाँ पे देखा जाए तो केवल दूसरा कथन सही है, पहला यहाँ पे, पहला यहाँ पे गलत है, दूसरा यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 101, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं के लिए पूछा गया है तो समाचार पत्रों का मिलान करना है उनके संपादक और संस्थापक से। तो यहाँ पे देखा जाए तो प्रताप समाचार का जो है संस्थापक है गणेश शंकर विद्यार्थी हैं, पहला मिलान सही है। और अगला है स्वदेश के निर्माण जो है संस्थापक है दशरथ प्रसाद द्विवेदी, ये जो है ये जो है सही सुमेलित नहीं है, ये जो है सही सुमेलित नहीं है। और अगला है अभ्युदय, अभ्युदय का मिलान होगा मदन मोहन मालवीय, तो ये भी जो है सही सुमेलित नहीं है। अगला है कर्मयोगी, कर्मयोगी के संस्थापक कौन से हैं? पंडित सुंदरलाल, सुंदरलाल, तो ये भी सही सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे तीन सही सुमेलित नहीं है, लेकिन यहाँ पे हमें लगता है यहाँ पे जो है नहीं, नहीं का जो ऑप्शन है ये नहीं होना चाहिए था, इसलिए ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होता, क्योंकि एक ही ऑप्शन यहाँ पे सही मिलान है तो ये ऑप्शन करेक्ट होता।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 102, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। अभिलेखों का मिलान करना है स्थान से। तो यहाँ पे देखा जाए 102 में तो इंदौर ताम्रपत्र का जो है अभिलेख का मिलान किससे होगा? जो है बुलंदशहर से। और भीतरी जो है स्तंभ लेख का मिलान किससे होगा? गाजीपुर से। और अहोम स्तंभ लेख का मिलान किससे होगा? गोरखपुर से। और गढ़वा अभिलेख का मिलान होगा प्रयागराज से। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 103, गरीबी उन्मूलन एवं रोजगार से जुड़ी प्रमुख योजनाओं को उनके काल का, कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला है आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश, दूसरा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, तीसरा है पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामोद्योग रोजगार योजना, चौथा है मनरेगा। तो यहाँ पे देखा जाए आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश का जो है 2020 में, ये दो हज़ार अट्ठा ये 2018 में, और प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 2015 में, और मनरेगा 2006 में। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कोड के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में केंद्रीय विश्वविद्यालय है, सूची सेकंड में स्थापना वर्ष है। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी अठारह सौ सत्तासी में, और काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी जो है 1916 में, और अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी 1920 में, और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी 1989 में। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 105, सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाले जिले कौन से हैं? तो सर्वाधिक जो है सोनभद्र है, सर्वाधिक सोनभद्र है, कितना है? छप्पन पॉइंट नाइन प्रतिशत। और जो है इसके बाद है चंदौली बाईस पॉइंट पच्चीस प्रतिशत, पीलीभीत है अठारह पॉइंट अड़सठ प्रतिशत, और मिर्जापुर है जो है अठारह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत, और चित्रकूट है अठारह पॉइंट तेईस प्रतिशत। तो इस प्रकार यहाँ पे देखा जाए तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, चंदौली, पीलीभीत और मिर्जापुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 106, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? योजना का मिलान करना है उनकी स्थापना वर्ष से। तो यहाँ पे देखा जाए 106 में क्या है, बी ऑप्शन है गंगा जो है हरितिमा योजना जो है यह जो है 2018 में शुरू की गई थी, जो है सत्ताईस जिलों में 2018 में। ये सही सम्मिलित नहीं है, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में शीर्ष गन्ना उत्पाद जिला कौन सा है? तो यहाँ पे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गंगा यमुना क्षेत्र में प्रदेश के लगभग पैंसठ प्रतिशत जो है गन्ना का उत्पादन किया जाता है, और शीर्ष गन्ना उत्पादक जिले शामली, मेरठ, मुजफ्फरनगर और सहारनपुर हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, निम्नलिखित में से कौन एक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? तो यहाँ पे जो है सुचेता कृपलानी रही हैं, डॉक्टर संपूर्णानंद रहे हैं, हेमवती नंदन बहुगुणा भी रहे हैं, लेकिन जो है राजेंद्र कुमार वाजपेयी नहीं रहे हैं। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 109, उत्तर प्रदेश में गुरु पूर्णिमा पर्व किस ऋषि से संबंधित है? तो यह जो है व्यास ऋषि को समर्पित है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 110, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जिला है? तो शहरी आबादी वाला जिला जो है गाजियाबाद है, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है, जबकि सबसे कम शहरी आबादी वाला जिला जो है श्रावस्ती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111 है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का 7.33% है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? 2,40,928 वर्ग किलोमीटर है और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो है प्रदेश में चौथा स्थान है। अगला क्वेश्चन नंबर 112 है, नूह सिपेहर, तुगलकनामा और जो है मिफ्ताहुल फितूह प्रमुख रचनाएं किसकी हैं? तो ये रचनाएं जो हैं अमीर खुसरो की हैं, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ये जो है फारसी भाषा के महान कवि और इतिहासकार थे और ये जो है इनका जन्म 1223 ईस्वी में जो है परियाली कासगंज में हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 113 है। 113 नंबर क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। साहित्यिक व्यक्तित्व का मिलान करना है उनके जन्म स्थान से। तो पंडित अयोध्या प्रसाद जो हैं उनका जो है जन्म है आजमगढ़ में, और मैथिली शरण गुप्त का जन्म स्थान है झांसी, और भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म स्थान है वाराणसी, वाराणसी और महादेवी वर्मा का जन्म स्थान है फर्रुखाबाद। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? D option. अगला क्वेश्चन नंबर 114 है, मोतीलाल नेहरू के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि वर्ष 1861 में इनका जन्म प्रयागराज में हुआ। दूसरा कथन है वर्ष 1919 के कलकत्ता व 1928 के अमृतसर अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की। और तीसरा कथन है 1920 में कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन किया गया और 1930 ईस्वी में इनका निधन हो गया। तो उपरोक्त में से सही कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पे पहला और चौथा यहाँ पे सही है, जबकि दूसरा और तीसरा यहाँ पे गलत है, क्योंकि जो है इन्होंने 1919 के अमृतसर और 1928 के कलकत्ता अधिवेशन की जो है अध्यक्षता की। तो यहाँ पे जो है ये अमृतसर होना चाहिए था और ये कलकत्ता होना चाहिए था। और जो है 1923 में कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन किया गया, ना कि 1920 में।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115 है, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई और जो है आ, यह जो है वाराणसी में है। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 116 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश में द्विसदनी विधानमंडल का गठन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अधिनियम 1935 के अंतर्गत हुआ था। दूसरा कथन है विधान परिषद के सभापति को बहुमत द्वारा पारित प्रस्ताव से हटाया जा सकता है। तो सही कथन का यहाँ पे चयन करें। तो यहाँ पे दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 117 है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करें और दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें। तो उत्तर प्रदेश के राज्यपालों का जिक्र करना है उनके कार्यकाल से। तो सरोजिनी नायडू का कार्यकाल जो था उन्नीस सौ सैंतालीस से उनचास के मध्य, अकबर अली खां का जो नेतृत्व था उन्नीस सौ बहत्तर से चौहत्तर के मध्य, विष्णुकांत शास्त्री का नेतृत्व था 2000 से 2004 के मध्य और राम नाईक का नेतृत्व था 2014 से 19 के मध्य। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 118 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है महाधिवक्ता राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है जो राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है। दूसरा कथन है राहुल अग्रवाल उत्तर प्रदेश के वर्तमान महाधिवक्ता हैं। तो सही कथन का यहाँ पे चयन करें। तो यहाँ पे जो है पहला कथन तो यहाँ पे सही है 118 में, जबकि दूसरा यहाँ पे गलत है क्योंकि वर्तमान में राघवेंद्र सिंह उत्तर प्रदेश के महाधिवक्ता हैं, ना कि राहुल अग्रवाल। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट ही सही होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 119, जनसंख्या एवं नगरीकरण उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला गाजियाबाद है, सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाला जिला कानपुर है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला बागपत है, न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला इटावा है। उपरोक्त में से कितने कथन यहाँ पे सही हैं? तो यहाँ पे एक तो जो है सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाला जिला जो है कानपुर नहीं प्रयागराज है, इसलिए ये गलत है। और जो है सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जो है जौनपुर है, ना कि बागपत, ये भी गलत है। और न्यूनतम साक्षरता वाला जिला जो है श्रावस्ती है, ना कि इटावा। तो केवल पहला ऑप्शन सही है, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120, निम्नलिखित में से हरियाणा की सीमा से लगे उत्तर प्रदेश के जिले कौन से हैं? शामली, सहारनपुर, मथुरा या जालौन, अलीगढ़ और बागपत। तो यहाँ पे दूसरा गलत है, सहारनपुर, मिर्जापुर और शामली, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और बागपत। तो यहाँ पे चौथा भी गलत है। तो 120 में देखा जाए तो एक, 120 में देखा जाए तो यहाँ पे यहाँ पे चौथा ऑप्शन यहाँ पे जो है गलत नहीं है, तीसरा यहाँ पे गलत है। तो यहाँ पे शामली और जो है सहारनपुर, मथुरा, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और बागपत जो है यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे छः ज़िले हैं, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 121। 121 नंबर क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमिलित करें तथा कूट के माध्यम से सही उत्तर का चुनाव करें। तो पर्यटन स्थल का मिलान करना है जो है जनपद से। तो यहाँ पे देखा जाए 121 में तो अल्फ्रेड पार्क कहाँ पे है? कहाँ पे है? प्रयागराज में। और लाल दरवाज़ा मस्जिद कहाँ पे है? जौनपुर में। और ललिता देवी मंदिर कहाँ पे है? आ, सीतापुर में। और चित्तूर झील कहाँ पे है? बहराइच में। तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 122, उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना 22 मार्च 1974 को की गई। यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 123, उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 के तहत राज्य निवेश प्रोत्साहन बोर्ड का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो ये जो है मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में किया गया। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, निम्नलिखित में से किस एक का संबंध बनारस घराने के साथ नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे बेगम अख्तर का संबंध जो है बनारस घराने से नहीं है, बेगम अख्तर का संबंध जो है पटियाला घराने से है, बाकी जो है सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 125। 125 नंबर क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत उत्तर प्रदेश एलिफेंट रिजर्व की स्थापना कब की गई? तो यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन, सितंबर 2009 में इसकी स्थापना की गई। यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है। इसके अंतर्गत जो है कुल जो है 744 वर्ग किमी का जो है क्षेत्र जो है रिजर्व किया गया और उत्तर प्रदेश में हाथी जो है तराई एवं शिवालिक के जो है गिरिपदों में जो है पाए जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 126, फरवरी 2024 में बायो एशिया शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर संपन्न हुआ? तो इसका आयोजन जो है हैदराबाद में संपन्न हुआ। यह 21वां संस्करण था। तो यहाँ पे A option, C option correct हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 127, फरवरी 2024 में निम्नलिखित में से कौन पाकिस्तान की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी? तो यहाँ पे देखा जाए तो पहली महिला मुख्यमंत्री बनी मरियम नवाज। यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन।
पाकिस्तान की जो मुस्लिम लीग नवाज है उनकी उस पार्टी की जो मरियम नवाज है वो जो है पंजाब प्रांत की जो है पहली जो है महिला मुख्यमंत्री बनी है। ये ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 128, फरवरी 2024 में भारतीय सेना एवं किस देश की सेना के मध्य धर्म गार्जियन संयुक्त अभ्यास 2024-25 का आयोजन किया गया? तो ये जो है 128 का सही जवाब है Japan. B option correct answer है। इसका आयोजन जो है राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में संपन्न हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, फरवरी 2024 में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत एफ डी I को मंजूरी प्रदान की गई? तो सौ प्रतिशत एफ डी I को मंजूरी जो है अंतरिक्ष क्षेत्र में प्रदान की गई। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 130, फरवरी 2024 में निम्नलिखित में से किन्हें फ्रांस सरकार के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of the Honour से सम्मानित किया गया है? किसको सम्मानित किया गया है? शशि थरूर को। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। यह सम्मान भारत फ्रांस संबंधों में उनके दीर्घकालीन योगदान के लिए प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 131, फरवरी 2024 में निम्नलिखित में से किन्हें भारत सरकार द्वारा भारत रत्न सम्मान प्रदान करने की घोषणा नहीं की गई है? तो यहाँ पे जो है जो है सही जवाब है C option H D Deve Gowda को जो है ये प्रदान नहीं किया गया, जबकि जो है यहाँ पे अभी हाल ही में जो है एम एस स्वामीनाथन, पूर्व प्रधानमंत्री पी वी नरसिम्हा राव और जो है चौधरी चरण सिंह को जो है केंद्र सरकार ने भारत रत्न देने की घोषणा की है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 132, फरवरी 2024 में रितु बाहरी निम्नलिखित में से किस राज्य की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो ये जो है उत्तराखंड की बनी है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 133, जनवरी जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा बाल मजदूरों को बचाने तथा तस्करी के शिकार बच्चों का पता लगाने के लिए ऑपरेशन स्माइल एक्स शुरू किया गया है? तो यह अभियान जो है तेलंगाना सरकार द्वारा शुरू किया गया है। डी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन नंबर 134, फरवरी 2024 में निम्नलिखित में से कौन सा एक यूरोपीय संघ में डिजिटल जो है शेंगेन वीजा जारी करने वाला पहला देश बना है? यह देश है कौन सा? फ्रांस। बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 135, फरवरी 2024 में किस राज्य सरकार द्वारा प्रौद्योगिकी के अत्यधिक उपयोग के नकारात्मक प्रभावों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए डिजिटल डिटॉक्स पहल की शुरुआत की गई है? तो ये जो है कर्नाटका सरकार द्वारा शुरू किया गया है। ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 136, फरवरी 2023 में जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? तो भारत का जो है तिरानवेवां स्थान रहा है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है और शीर्ष स्थान पर डेनमार्क है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किन्हें जो है मृत्यु पश्चात जो है पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे बिंदु बिंदेश्वर पाठक को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 138, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश ने बच्चों के लिए विश्व का पहला मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम प्रारंभ किया है? तो इस अफ्रीकी देश है कैमरून। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है, क्योंकि वैश्विक मलेरिया मृत्यु दर का पिचानवे प्रतिशत हिस्सा अफ्रीका से ही होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, जनवरी 2024 में संपन्न ऑस्ट्रेलियन ओपन ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो महिला एकल का खिताब जो है एरिना सबालेंका ने जीता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इन्होंने चीन की चीन की झेंग किनवेन को पराजित किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 140, जनवरी 2024 में देश में शोध आधारित पहले आईआईटी सैटेलाइट परिसर की स्थापना की घोषणा कहां पर की गई है? तो इसकी घोषणा जो है उज्जैन में की गई है। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 141, जनवरी 2024 में केंद्र सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किन्हें भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे देखा जाए पीडी बघेला को नियुक्त का स्थान लिया है अनिल कुमार लोहाटी ने। तो यहाँ पे अनिल कुमार लोहाटी सही होगा, ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 142, जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से कौन भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है? तो ये जो है प्रीति रजक बनी है। A option A option correct है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 143, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में दे रखा है कि 24 जनवरी 2024 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया। कारण है कि 24 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। तो नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करें। तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही है, ए आर दोनों सही है, आर एक की सही व्याख्या कर रहा है। अगला क्वेश्चन है 144 नंबर, जनवरी 2024 में किसे एशियाई क्रिकेट परिसर का अध्यक्ष तीसरी बार नियुक्त किया गया है? तो तीसरी बार जयसाय को नियुक्त किया गया है, ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 145, जनवरी 2024 में जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर संपन्न हुआ? तो यह आयोजन मुंबई में संपन्न हुआ, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 146, जनवरी 2024 में ओ ओ सी एल वलेंसिया नामक विश्व के सबसे बड़े कंटेनर जहाज का निर्माण किस देश द्वारा किया गया है? तो यह जो है चीन द्वारा किया गया है, ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, जनवरी 2024 में भारत एवं किस देश के मध्य जो है साइक्लोन 2024 नामक युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया? तो यह जो है आ, यह भारत और मिस्र के मध्य हुआ, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 148, फरवरी 2024 में वैश्विक मेगा वस्त्र कार्यक्रम भारत टेक्स्ट दो हज़ार चौबीस का आयोजन कहां पर संपन्न हुआ? तो इसका आयोजन जो है नई दिल्ली में हुआ, ये ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, स्वच्छ सर्वेक्षण 2024 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि सातवीं बार इंदौर को एक लाख से अधिक जनसंख्या क्षेत्रों में सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। दूसरा कथन है इस वर्ष इंदौर के साथ सूरत को भी प्रथम स्थान प्रदान हुआ है। तो सही कथन का यहाँ पे चुनाव करना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो दोनों कथन सही है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 150, फरवरी 2024 में केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित प्रथम गौ अभ्यारण्य को उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनाने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पे देखा जाए कि यहाँ पे जो है गौ अभ्यारण्य को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में बनाने की घोषणा की गई है और इसकी लागत जो है चौंसठ करोड़ रुपए रखी गई है। ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ ही dhyeya IAS का इक्कीसवें नंबर का टेस्ट पेपर यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.